हेलो फ्रेंड्स, आज एक बहुत सेंसिटिव इशू लेकर आई हूँ आप सभी के सामने। आए दिन हम ऑनलाइन फ्रॉड्स के बारे में सुनते हैं। अभी StarMaker पर भी इन Fraudlents के कारनामे देखने को मिल रहे हैं। अभी हाल ही में मेरी StarMaker फैमिली के दो मेंबर्स को StarMaker फ्रॉड्स ने StarMaker ऑफिशियल्स बनकर वेरीफाइड सिंगर बनने का प्रलोभन दिया और ठगने की कोशिश की। फैमिली के एक मेंबर जो इन सब Fraud से अवेयर थे, वो उनकी बातों में नहीं आए और उनके इंटेंशंस जानकर उन्होंने उसे तुरंत ब्लॉक कर दिया। ये आप देख सकते हैं, आ, ये जो हैं दो आईडीज़ हैं जिन्हें उन्होंने ब्लॉक किया हुआ था, आ, क्योंकि वो समझ गए थे कि ये जो दो आईडीज़ हैं वो फ्रॉड्स की हैं। बट आज मॉर्निंग में ही आ, एक फ़ीमेल फैमिली मेंबर के इनोसेंस का उस Fraud ने कैसे फ़ायदा उठाया वो भी दिखाती हूँ। आप सभी खुद देख सकते हैं कि कैसे आ, उस Fraud ने आ, उन फीमेल फैमिली मेंबर को आ, इस तरीके से कहा कि आपका अप्रूवल आया है वेरीफाइड सिंगर के लिए और आपका एक सॉन्ग सेंड करिए। फिर आप सभी देख रहे होंगे कि आ, उसने यहाँ लिखा कि थ्री थाउजेंड का रिचार्ज करिए, अब आपको कॉइन्स मिलेंगे इलेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड और recharge offer time ten minutes. आप सभी समझ सकते हैं कि recharge offer time ten minutes कहकर उसने कुछ इस तरीके के सर्कमस्टेंसेस वहाँ लाए कि आ, उन्हें सोचने का मौका तक नहीं मिला और इस खुशी में कि वेरीफाइड सिंगर का टैग मिलेगा आ, उन्होंने ज़्यादा सोचा नहीं और थ्री थाउजेंड का रिचार्ज करवाया। आ, उस Fraud ने उनसे उनकी गूगल आईडी ली, उनका फ़ोन नंबर लिया और StarMaker आईडी का पासवर्ड जो उस Fraud ने दिया था वो चेंज करने को कहा। तो जब उन्होंने चेंज कर दिया और थ्री थाउजेंड का रिचार्ज करवाया तो उनके पास उसने कहा था कि इलेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड कॉइन्स मिलेंगे और फिर जब थोड़ी देर बाद उन्होंने चेक किया बैगेज में तो उन्हें आ, कुछ कॉइन्स जो लगभग थाउजेंड कॉइन्स उन्हें ऐसा लगा कि डेबिट हो चुके हैं वहाँ से और वो जो कि उन्होंने नहीं किए थे, तब उन्हें थोड़ा सा डाउट हुआ और उन्होंने फास्ट अपना जो पासवर्ड उसने दिया था उसको वापस चेंज कर दिया। आप सभी को मैं बताना चाहूँगी कि StarMaker सिस्टम मैसेजेस में StarMaker ऑफिशियल्स की तरफ से कई बार मैसेजेस आते हैं कि कोई भी ऑफिशियल आपसे आपकी पर्सनल डिटेल्स जैसे पासवर्ड, फ़ोन नंबर या गूगल आईडी देने को नहीं कहेगा। और वेरीफाइड सिंगर टैग के लिए कुछ ज़रूरी शर्तें हैं जिन्हें फुलफ़िल करना ही होता है। So beware friends of these fraudulents. और यदि ऐसा कुछ भी आपके साथ हो रहा हो तो प्लीज़ ध्यान रखिए कि सबसे पहले आप उसके प्रोफाइल का स्क्रीनशॉट तुरंत लें, क्योंकि बाद में वो आपको दिखाई ही नहीं देगा। यही कारण है कि मैं आपको उसके प्रोफाइल को नहीं दिखा पाई। और दूसरी ज़रूरी बात ये कि।
कि यदि हमें डाउट है कि जो व्यक्ति हमसे संपर्क कर रहा है वो फ्रॉड है, तो हमें सबसे पहले ये करना चाहिए कि हम यदि किसी के भी प्रोफाइल पर जाते हैं तो आप यहाँ देख रहे हैं, यहाँ ऊपर आपको तीन डॉट्स दिखाई दे रहे हैं। तो इन तीन डॉट्स को मैं आपको क्लिक करके बताती हूँ। तो ये देखिए यहाँ शो हो रहा है ब्लॉक, रिपोर्ट और कैंसिल। तो ये जो रिपोर्ट लिखा हुआ है हमें यहाँ क्लिक करना है। रिपोर्ट पर क्लिक करा मैंने तो देखिए कुछ इस तरीके से आपको पेज दिखाई देगा और इसमें रिपोर्ट टाइप पूछा गया है। और अभी देखिए इन सब पॉइंट्स में आपको दिख रहा है कि हम ये वाला पॉइंट जो है ये सुटेबल है हमारे लिए कि this is a fake account, ठीक है। तो हम इस तरीके से अपनी रिपोर्ट तुरंत StarMaker पर पहुंचा सकते हैं। ये स्क्रीनशॉट भी यहाँ मांगते हैं कंटेंट का, तो यहाँ हम स्क्रीनशॉट दे सकते हैं और अपना रिपोर्ट डिस्क्रिप्शन भी हम यहाँ दे सकते हैं। तो इस तरीके से StarMaker ने हमें ये सुविधा दी है कि कुछ भी ऐसा Fraud होने पर हम उन्हें तुरंत रिपोर्ट करें ताकि StarMaker सडन एक्शन ले सके। तो हमें भी StarMaker ऑफिशियल्स की इस सब में हेल्प करनी है और कोई भी ऐसा Fraud या Fraud का डाउट होने पर तुरंत हमें रिपोर्ट करनी है StarMaker को। तो friends, beware of all these fraudulents. ज़रूरत है अलर्ट रहने की। तो ख्याल रखिए, खुश रहिए। मिलती हूँ अगले वीडियो में फिर कुछ नई इन्फॉर्मेशन लेकर। तब तक बाय बाय ऑल।